आपके सामने एक पैराग्राफ लिखा हुआ है मैट्रिक्स चैप्टर के ऊपर बेस्ड। ये पैराग्राफ JEE Advanced 2009 के पेपर में आया था। तीन सवाल पूछे हैं इसके ऊपर बेस्ड। ये क्वेश्चन नंबर वन, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन, फिर थर्ड क्वेश्चन। तीनों ही तीनों क्वेश्चंस को सोल्व करके दिखाऊंगा मैं आपको। इस पैराग्राफ को लाने के पीछे के मेरे कुछ लॉजिक हैं, ध्यान से सुनना। बच्चे बहुत बार इस पैराग्राफ को लेके आते हैं मेरे पास। कुछ बच्चे सोल्यूशन देख करके कंफ्यूज रहते हैं कि सर मेरा आंसर नहीं मैच किया, सोल्यूशन मुझे समझ में नहीं आया। इस पैराग्राफ का जो सोल्यूशन किताबों में लिखा हुआ है, बहुत सारी किताबों में गलत सोल्यूशन लिखा हुआ है, कुछ किताबों में अधूरा सोल्यूशन लिखा हुआ है। बच्चे सोल्यूशन को देख के बहुत कंफ्यूज होते हैं। खैर मैं यहाँ पे पूरा सोल्यूशन डिस्कस करूंगा, परेशानी वाली कोई बात नहीं है। और इसके अंदर यहाँ पे सिमेट्रिक मैट्रिक्स का डिस्कशन कर रखा है, फिर सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन के आगे जाके बात कर रखी है, पीएनसी के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल हो रहा है। तो सारे कॉन्सेप्ट जब मिक्स होते हैं तो बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। और पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस की खास बात ही यही होती है कि तीन चार पांच कॉन्सेप्ट्स को मिला करके, अलग-अलग चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स को मिला करके वो पैराग्राफ डिजाइन किया जाता है। तो यहां से समझने की कोशिश करना कि कैसे मैट्रिक्स के अंदर पीएनसी का इस्तेमाल होता है। और बहुत बार जेई वाले सिमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में पीएनसी के साथ मिक्स करके क्वेश्चन बनाते हैं, पहले भी बनाते हुए आए हैं और आगे भी बनाएंगे। तो मैंने सोचा कि ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम टाइप है, डिस्कस होना चाहिए। इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम पहले भी आते रहे, आगे भी आते रहेंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, ध्यान से सोल्व करना इसको, ठीक है। तीनों पार्ट अगर आपने सोल्व कर लिए तो आपको अच्छा महसूस होगा, अच्छी फील आएगी, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन रीड करूंगा मैं, है ना, उसके बाद वन बाय वन सोल्व करूंगा। तो इस पैराग्राफ के बाद जो है ना, एक तो आपको सिमेट्रिक मैट्रिक्स का फंडा बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट इस्तेमाल होंगे ना, सिमेट्रिक मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल होगा, system of linear equation, system of linear equation में यूनिक सॉल्यूशन और नो सॉल्यूशन के कॉन्सेप्ट का यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। यूनिक सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल होगा और पी एंड सी के फंडे, है ना, या यूं कहें लॉजिकल रीजनिंग आपकी इस्तेमाल होगी, ठीक है। पी एंड सी के बेसिक फंडे यहाँ पे इस्तेमाल होंगे, ठीक है। तो इन कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल हो रहा है, पूरा पैराग्राफ आपका सोल्व हो जाएगा, ठीक है। पहले पॉज करके आपको खुद अटेम्प्ट करना चाहिए, ये वीडियो पॉज करना चाहिए, कॉपी पेन उठा के खुद अटेम्प्ट करना चाहिए, उसके बाद फिर मेरे सोल्यूशन को देखोगे, ज्यादा चीजें सीखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए जी, ए मेरा क्या है, ए सेट है, अच्छा ठीक है, किस चीज का set, of all three by three symmetric matrix. अच्छा, तो ए जो है वो set of all three by three की सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है जी, जिसमें आ, यहाँ पे ए आई जे और ए जे आई वो बराबर होते हैं। चलो, all of whose entries are either zero या फिर वन, उसकी एंट्री या तो जीरो है या फिर वन है। अच्छा okay, five of these entries are one है ना, पांच एंट्री जो है वो वन है और चार एंट्री मेरे पास जीरो है। थ्री बाई थ्री में टोटल नाइन जीरोस होते हैं, ठीक है। तो सवाल क्या पूछा है, सवाल ये पूछा है कि कितनी ऐसी मैट्रिसेस होंगी, नंबर ऑफ मैट्रिसेस बताइए ए में। अच्छा जी, तो नंबर ऑफ मैट्रिसेस बता देते हैं, ये लो ए के अंदर नंबर ऑफ मैट्रिसेस कितनी होंगी। यहाँ पे है ना कुछ ऐसी होती हैं, आ, सिमेट्रिक मैट्रिक्स मेरी यहाँ पे जैसे मैं लिख दिया है एक्स वाई जेड, यहाँ का जो एलिमेंट और यहाँ का एलिमेंट सेम होता है ए ए, यहाँ बी और बी सेम होता है, यहाँ सी और सी सेम होता है, ठीक है। मेरे पास फाइव वन है, है ना, फाइव मेरे पास वन हो गए और फोर मेरे पास जीरोस हैं, ठीक है जी। अब देखो डायगोनल को पकड़ लिया मैंने कि डायगोनल के अंदर कितने जीरो सेट कर सकते हैं अपन, है ना। मैंने डायगोनल को पकड़ लिया, है ना, डायगोनल को पकड़ के सवाल सोल्व करूंगा। डायगोनल में तीन एलिमेंट हैं, है ना, तो मुझे बताओ एक जीरो हो सकता है क्या? एक जीरो डायगोनल में नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक जीरो डायगोनल में कर दिया तो बचे हुए तीन जीरो मेरे को बाकी जगहों पे प्लेस करने पड़ेंगे। और तीन जीरो में प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहां पे जीरो रख दिया तो एक पेयर में एलिमेंट है यहां पे, तो यहां जीरो तो यहां जीरो रखना पड़ेगा, यहां जीरो रख दिया तो यहां जीरो रखना पड़ेगा। तो अगर आप एक जीरो डायगोनल में रखते हो ना तो वन प्लस या तो टू थ्री जीरो आपको रखने पड़ेंगे या वन प्लस फोर फाइव जीरो की रिक्वायरमेंट आपको होगी, ठीक है। तो डायगोनल में आप या तो दो जीरो रखोगे, है ना, या फिर चार जीरो रखोगे, तो एलिमेंट तो तीन ही है, चार जीरो तो रख नहीं सकते अपन, ठीक है। तो डायगोनल में मेरे पास दो जीरो आएंगे, ठीक है। तो डायगोनल में दो जीरोज आएंगे, ये बात हमें समझनी है एक तो, ठीक है, कि डायगोनल में दो जीरोज होंगे, है ना, डायगोनल में मेरे दो जीरोज होंगे। तो डायगोनल में दो जीरोज अब कहां होंगे जी? तीन पोजीशन है, तीन पोजीशन में से दो पोजीशन पिक कर लेता हूं, three C two, for example मैंने पिक कर लिया ये वाला पोजीशन और ये वाला पोजीशन पिक कर लिया, थ्री सी टू दो पोजीशन पिक कर लिया, तो वहां पे मैंने जीरो रख दिए, है ना, तो बचा हुआ एलिमेंट वन हो गया, है ना, बचे हुए एलिमेंट को वन रखने का एक ही तरीका है। अब दो जीरो तो मेरे जा चुके हैं जी, अब दो जीरो बचे मेरे पास, वो दो जीरो तो या तो यहां फिट हो जाएंगे एक तरीका, या फिर यहां बी और बी पे फिट हो जाएंगे, या सी और सी पे फिट हो जाएंगे। मतलब मेरे पास तीन पॉसिबिलिटी है, थ्री सी वन, ठीक है। मान लेते हैं यहां और यहां मैंने फिट कर दिए, है ना, तो दो जीरो और फिट हो गए। अब है ना एक वन यहां फिट ही कर चुका था मैं, तो बचे चार वन कहां पे फिट होंगे? बचे चार वन मेरे फिट हो जाएंगे इन जगहों पे, और यहां मेरी मैट्रिक्स आ जाएंगी, नाइन मैट्रिक्स आ गई, ठीक है। तो ये वो वाला केस है, केस नंबर वन, जब डायगोनल में मेरे दो जीरोस हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट केस देखिए, डायगोनल में दो के अलावा और कितने जीरोस हो सकते हैं भाई? दो के बाद या तो फिर चार हो, चार की जगह नहीं है। अब एक केस बनता है जब कोई भी जीरो ना हो, है ना, डायगोनल में कोई भी जीरो ना हो, है ना। जब डायगोनल में मेरा कोई भी जीरो नहीं है तो इसका मतलब डायगोनल में क्या है? डायगोनल में तो वन और वन है, हुँ? बाकी पोजीशन कौन सी बची? ये पोजीशन बची है ना, ये पोजीशंस बची हैं, ठीक है। मेरे पास जीरो कितने हैं, चार जीरोस हैं, तो चार जीरोस या तो मैं दो यहां पे दो यहां पे फिट करूं, चार फिट हो जाएंगे, या दो यहां पे दो यहां फिट करूं, या फिर दो यहां पे और दो यहां पे, तीन पॉसिबिलिटी है फोर जीरोस को फिट करने की, है ना। तो मेरे पास एक गुच्छा, दो गुच्छे, तीन गुच्छे थे, तीन गुच्छों में से कोई भी दो गुच्छे उठा करके वहां पे आप जीरो फिट कर लो, है ना। ये एक गुच्छा और एक गुच्छा, दो गुच्छे उठा के मैंने जीरो फिट कर लिया, ठीक है। बचा मेरे पास सिर्फ एक पॉसिबिलिटी है ना, जहां पे मैं वन फिट कर सकता हूं। तो तीन मैट्रिक्स यहां बनेंगी, तीन पॉसिबिलिटीज ऑफ मैट्रिसेस यहां पे हैं, नाइन पॉसिबिलिटीज यहां पे हैं, तो टोटल मैट्रिसेस मेरी नाइन प्लस थ्री कितनी हो गई, ट्वेल्व हो गई। तो यहां पे मेरी टोटल नंबर ऑफ मैट्रिसेस जो ए में पॉसिबल है मेरे दोस्त वो कितनी होंगी, ट्वेल्व होंगी। क्लियर है, दो ही केस बनेंगे। मैट्रिक्स मेरी सिमेट्रिक होनी जरूरी है, है ना, मैट्रिक्स मेरी सिमेट्रिक होनी जरूरी है। वन और जीरो कितने हैं मालूम है, तो डायगोनल में या तो कोई जीरो ना हो या फिर दो जीरो हो, दो संभावनाएं हैं, दोनों संभावनाओं में नाइन और थ्री, टोटल ट्वेल्व मैट्रिक्स मेरे को मिल गई। तो पहला पार्ट बहुत ही सिंपल पार्ट था, ये पार्ट खुद जेई में कई बार आ जाता है, जेई मेंस में इस तरीके के सवाल बहुत बार रिपीट होते हैं, पता होना चाहिए आपको, ठीक है। मूव करते हैं आगे, सेकंड पार्ट में देखते हैं क्या पूछा है। अच्छा सवाल पूछा, the number of matrices A है ना, तो ए तो मेरे को पता ही है अपना सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, for which the system of equation है ना, है ना, ए मेरी क्या है, ए मेरी कौन सी मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। सिस्टम ऑफ दिस इक्वेशन है ना, ये क्या है, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है। ये क्या लिखी हुई है, थ्री लीनियर इक्वेशंस लिखी हुई हैं इन थ्री वेरिएबल्स, है ना। ये आपको समझ आना चाहिए। जब आप यहाँ पे ए मैट्रिक्स लिखोगे और इसको खोलोगे तो तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल में मिल जाएंगे, ठीक है। अब इसके यूनिक सोल्यूशन होने चाहिए, हैज ए यूनिक सोल्यूशन, ठीक है। तो यूनिक सोल्यूशन कब होते हैं, जब कोफिशिएंट से बनने वाला जो डिटर्मिनेंट है वो जीरो ना हो। तो इस पूरे सवाल को सोल्व करने के लिए जो मेन कंडीशन है वो यूनिक सोल्यूशन होने चाहिए। तो यूनिक सोल्यूशन होने चाहिए तो इसका मतलब मेरा जो डिटर्मिनेंट ए है वो जीरो नहीं होना चाहिए। और अगले पार्ट में पूछा है कि नंबर ऑफ मैट्रिसेस ए बताओ for which this system of linear equation inconsistent हो। इनकंसिस्टेंट बोले तो नो सोल्यूशन, और नो सोल्यूशन में डिटर्मिनेंट ए मेरा क्या होता है, जीरो। तो यहां पे देखना है कि कितनी मैट्रिसेस ए ऐसी होंगी जिनका डिटर्मिनेंट जीरो है, और यहां यह देखना है कि कितनी मैट्रिसेस ऐसी होंगी जिनका डिटर्मिनेंट ए मेरा नॉन जीरो है, ठीक है। अच्छा, टोटल मैट्रिसेस कितनी है यहां पे, टोटल मैट्रिसेस मेरे को पता है ट्वेल्व है, है ना। अब ये देख लेते हैं कितनी मैट्रिसेस ऐसी होंगी जिनका डिटर्मिनेंट ए जीरो नहीं होगा। तो टोटल में से एक हटा दूंगा तो डिटर्मिनेंट जीरो वाली भी मुझे मिल जाएंगी।
तो देखते हैं डिटर्मिनेंट ए जीरो कितनियों का नहीं है, है ना। तो मैं यहाँ मैट्रिक्स ए पकड़ लेता हूँ, ये मैट्रिक्स ए मैंने पकड़ ली, है ना, मैट्रिक्स ए मैंने पकड़ ली। अच्छा, दो ही पॉसिबिलिटी हैं, आपको पता होगा कि मैट्रिक्स ए की दो ही पॉसिबिलिटी हैं। अभी पार्ट नंबर वन में मैं आपको बता चुका हूं, केस वन है ना, केस वन जब डायगोनल में कोई जीरो ना हो, है ना, डायगोनल में नो जीरो, और केस टू जब डायगोनल में दो जीरोस हो, है ना। तो जब डायगोनल में कोई भी जीरो नहीं है, ये पहला केस हो गया मेरा, दो ही पॉसिबिलिटीज हैं भाई हमारी स्क्यू, हमारी सिमेट्रिक मैट्रिसेस कि दो ही यहाँ पे है ना, दो ही पॉसिबिलिटीज है ना, तो उन्हीं पॉसिबिलिटीज को आगे कैरी कर दिया, ठीक है। तीन वन हो, है ना, तो बचे हुए दो वन अब कहाँ आएंगे, तीन पॉसिबिलिटी है मेरे पास, है ना, या तो मैं यहां और यहां लूं, या यहां यहां लूं, और या फिर यहां लूं, तीन पॉसिबिलिटी आ रही है। अब इन तीन पॉसिबिलिटीज में मेरे को देखना है डिटर्मिनेंट ए नोट जीरो कहां हो रहा है, ठीक है। फ्रेश लिख लेता हूं यहां पे, ठीक है। यहां पे आप देखो पहला केस ध्यान से देखो, है ना, पहला केस देखो, ठीक है। अब दो वन और रखने हैं मेरे पास, ठीक है। अब डिटर्मिनेंट ए बनेगा, ध्यान से देखो इस मैट्रिक्स से करस्पॉन्डिंग मेरा ये मैट्रिक्स ए है, तो डिटर्मिनेंट ए बना रहा हूं अब मैं, है ना, ये डिटर्मिनेंट ए बन जाएगा। अगर मैंने दो वन यहां रख दिए, ठीक है, तीन तीन केसेस हैं यहाँ पे, तीनों केसेस लिख, लिख लेता हूं मैं, है ना, आपके सामने आपको अच्छे से समझाने के लिए, ठीक है, क्योंकि यहीं पे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। या तो दोनों वन यहां, या तो दोनों वन यहां पे आएंगे, है ना, या फिर दोनों वन कहां आएंगे, यहां आएंगे, या फिर दोनों वन यहां आएंगे। बची हुई जगह पे क्या है, चार जीरो एक दो तीन चार, बची हुई जगह पे क्या है, एक दो तीन चार, बची हुई जगह पे एक दो तीन चार, है ना। देखो यहाँ पे दो रो सेम हो गई तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, ये तो डिटर्मिनेंट है जीरो हो गया मेरा, ठीक है, इसकी वैल्यू जीरो हो गई। क्लियरली समझ में आ रहा है मेरे को, ये तो मेरा जीरो हो गया। यहाँ पे देखते हैं इसकी वैल्यू कितनी है, पहली तीसरी रो सेम, ये भी मेरा क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ पे सीन क्या है जी, यहाँ पे भी ये जीरो हो गया। अब ये डिटर्मिनेंट जो है जीरो है, तो मेरी जो मैट्रिक्स इक्वेशन है, एक बार मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूँ, ध्यान से सुनना, अब जो बातें बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स मेरी A into X Y Z है ना, वो कहती है वन जीरो जीरो, इसके बराबर आ जानी चाहिए। तो अगर मैं ए को ये पिक कर लेता हूँ, आपको फील करवा रहा हूँ, अगर मैं ए को पिक कर लेता हूँ ये वाला सीन, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दिया इसको इससे, तो सिस्टम देखता हूँ, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन मेरा कैसा बनता है इस केस में। डिटर्मिनेंट है तो मेरा जीरो आ ही रहा है, तो यहाँ पे देखोगे मेरा x प्लस वाई, यहाँ से सिस्टम बनेगा मेरा x plus y equal to one, x plus y equal to zero, और यहां से बनेगा मेरा z इक्वल टू जीरो, ठीक है। आप इन्हीं को दोनों को देख के बोल दोगे कि मेरा सिस्टम क्या है, इनकंसिस्टेंट है। क्या है, इनकंसिस्टेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x plus y equal to one और x plus y equal to zero, ये तो संभव नहीं है ना कि x plus y वन भी हो जाए और जीरो भी हो जाए। तो ये जो केस है ये क्या हो गया, इनकंसिस्टेंट का केस हो गया, इनकंसिस्टेंट का केस हो गया। सिमिलरली यहां पे भी ये भी इनकंसिस्टेंट का केस आएगा, लेकिन ये वाला जो केस है ना ये बहुत डेंजरस केस है। अगर आप इस मैट्रिक्स को यहां लेते हो ना, एक बार मैं ले लेता हूं, ये वाले मैट्रिक्स अगर मैं यहां लेता हूं, देखो जरा one zero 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 one one zero one one है ना। यहां पे जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन बना ना वो बना मेरा x इक्वल टू वन है ना, और y plus z equal to zero और y plus z equal to zero है ना। तो यहां पे मेरे आप देख लो x की वैल्यू वन और y plus z zero infinite cases में हो सकते हैं। तो यहां मेरे इनफाइनाइट केसेस संभव हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे। तो इस केस में determinant a equal to zero पे दो केस बनते हैं, या तो इनकंसिस्टेंट होता है सिस्टम या फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं, या फिर इनफाइनाइट, तो यहां पे इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो गए। तो इनकंसिस्टेंट के मेरे पास दो केस बन गए और एक केस मेरा इनफाइनाइट सॉल्यूशन का बन गया, ठीक है ना। यूनिक सॉल्यूशन के चाहिए अपने को, इनकंसिस्टेंट के चाहिए, तो यहां से यूनिक सॉल्यूशन का नहीं मिला मेरे को, ठीक है। तो केस नंबर वन से, केस नंबर वन से यूनिक सॉल्यूशन में मेरे को क्या मिला अभी तक, जीरो मैट्रिक्स मिली। और थर्ड क्वेश्चन में मेरे को इनकंसिस्टेंट के लिए मेरे को केस नंबर वन से दो मैट्रिक्स मिल गई हैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूं सेकंड केस में, जब मेरे पास डायगोनल में दो जीरो हैं, है ना। दूसरा केस क्या, डायगोनल में दो जीरो है ना, बाकी दोनों जीरो डायगोनल के इधर इधर हैं। तो डायगोनल में तब दो दो जीरो हैं, वो काम तीन तरीके से हो सकता है, या तो दो जीरो यहां पे, या दो जीरो यहां पे, या फिर दो दो जीरो यहां पे, ठीक है। और जब दो जीरो यहां हैं तो बची हुई दो जीरो या तो यहां पे होंगी या फिर वो यहां पे होंगी। देखो मैट्रिक्स ही बना दिया आपके सामने, या फिर वो यहां पे होंगी, ठीक है। बचे हुए क्या हो गए मेरे, बचे हुए तो वन हो गए। तो खट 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 आपके सामने मैट्रिक्स बना देता हूं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहां पे भी दो जीरो या तो फिर यहां होंगी, या दो जीरो यहां पे होंगी, या फिर दो जीरो मेरी यहां पे होंगी, बची हुई जगहों पे मेरे वन होंगे, ठीक है। यहां पे भी सिंपल बात है, दो जीरो अगर यहां है तो यहां पे वन, दो जीरो अगर यहां है तो बाकी क्या है वन, दो जीरो अगर यहां पे हैं तो बाकी जगहों पे मेरा वन होगा। इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या है देखते हैं जरा। देखो क्लियरली जीरो आ रहा है, यहां पे देखोगे तो इधर से ओपन करके देखें तो यहां पे नॉन जीरो है, this is not equal to zero.
यहाँ पे देखो इधर से ओपन करके वन है ना, यहाँ पे नोट इक्वल टू जीरो आ गया, this is not equal to zero, ठीक है। ये देखो जरा, यहाँ पे देखोगे तो ये नोट इक्वल टू जीरो है, यहाँ पे भी नोट इक्वल टू जीरो का केस आ गया, ठीक है। यहाँ पे देखो पहली और तीसरी रो सेम है, ये जीरो हो गया, ठीक है। यहाँ पे इधर से अगर ओपन करके देखूंगा तो वन माइनस जीरो, ये नोट इक्वल टू जीरो का केस है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ से ओपन करके ये नोट इक्वल टू जीरो का केस है, ये नोट इक्वल टू जीरो का केस है। यहाँ पे देखो ये मेरा नोट इक्वल टू जीरो का केस है, है ना, ये मेरा जीरो है क्योंकि सेकंड थर्ड रो मेरी क्या है, सेम है। तो not equal to zero determinant है, नोट इक्वल टू जीरो कितने केस हैं, एक दो तीन चार पांच छः, छः केस हैं, ठीक है। तो यूनिक सॉल्यूशन के लिए मेरे को छह डिटर्मिनेंट मिल गए, zero plus six, six matrix A हैं, ठीक है। तो at least four less than seven इस कैटेगरी में आएंगे। कितनी ऐसी सिमेट्रिक मैट्रिक्स ए हैं जो गिवन कंडीशन को फॉलो कर रही हैं और यूनिक सॉल्यूशन दे दें, सिक्स मैट्रिसेस हैं। क्लियर हो गई बात। इनकंसिस्टेंट में कितनी मैट्रिक्स हैं देखो जरा, देखो बाकी या एक दो और एक तीन है ना, एक दो और एक तीन यहां पे आ रही हैं जो मेरे को डिटर्मिनेंट ए जीरो दें, लेकिन इन तीन में ये वाली जो मैट्रिक्स है ना, ये नो सोल्यूशन वाली है, ठीक है। यहां पे ये जीरो है तो ये नो सोल्यूशन वाली है, ठीक है। ये जीरो है तो ये मेरी नो सोल्यूशन वाली है, ये मेरी इनफाइनाइट सोल्यूशन वाली है, ठीक है ना। यहाँ पे ये इनफाइनाइट सोल्यूशन आएंगे, आप चेक कर लेना, मैंने बता दिया था ना आपको। यहाँ पे x और y की वैल्यू जीरो आ जाएंगी और x plus y plus z की वैल्यू वन आ जाएगी, ठीक है। ये इनफाइनाइट सोल्यूशन वाला केस है। तो मेरे को नो सोल्यूशन की मैट्रिक्स ढूंढनी थी, तो एक यहां से मिली, एक यहां से मिली, कितनी मिली, दो मेरे को यहां से मिल गई, दो मेरे को यहां से मिल गई, दो मेरे को यहां से मिल गई थी, फोर, ठीक है। तो दो और मिल गई, टू और टू मेरी कितनी हो गई, फोर मैट्रिसेस हो गई, ठीक है, मोर देन टू। समझ में आ रही कि नहीं? पूरा खोल के सोल्यूशन बताया मैंने आपको। इनफाइनाइट सोल्यूशन वाली जो चीज हो रही है ना यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग हो रही है। क्या होता है, प्लेन्स जब मेरी पैरेलल हो जाते हैं तो वहां पे आ, नो सॉल्यूशन होते हैं और प्लेन जब आइडेंटिकल हो जाते हैं तब इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। तो ये वाला केस जो है मिस हो रहा था, जिन्होंने लीनियर इक्वेशंस को ध्यान से सीखा है उनको बातें खटाखट समझ में आ गई होंगी। और यहाँ पे मैंने अच्छे से बताया है एक्सप्लेन करते हुए। ये जो केस की एक्सप्लेनेशन मैंने दी थी, सेम एक्सप्लेनेशन, सेम एक्सप्लेनेशन इस वाले केस पे भी जाती है। अच्छे से आप समझ के देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चलो मजा आया इसको सॉल्व करके, ठीक है। देखो जेई एडवांस के सवालों के सोल्यूशन जो है ना बहुत सब्जेक्टिव थॉट के साथ देखा करो, किताबों में जो सोल्यूशन लिखे होते हैं मालिक बचाए, आपको खुद से ही जो है एक बार वेरिफिकेशन करनी चाहिए कि यार हमारी किताबों के सोल्यूशन को आपको नहीं रेफर करना चाहिए, है ना। मैं तो सजेस्ट नहीं करता रेफर करो, ठीक है। मिलते हैं किसी अगले सवाल में, ठीक है, बाय बाय।